कि दोस्तों पहली वीडियो में मेरिट लिष्ट चेक करनी बताई थी अब इस वीडियो में देखो आप अपना रिजल्ट कैसे चेक करें कोलेज का जिस किस कोलेज में आपको मिला है सीट मिली है आपको दोस्तों गुगल पर जाके हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट सेर्च करें उसके बाद साइट खुल के आएगी रजास के यह दोस्तों हैर एजुकेशन हरियारा की साइट है इसके उपर दोस्तों स्कॉल करने के बदी जो पर है दोस्तों सबसे पहले और करें इस पर करने के बाद दोस्तों एंटर्फेस आएगा जिसके अंदर आपको यह लिखा हुआ दिखेगा उसके बाद दोस्तो इसके उपर ही कोणे में तीन निशान है जो ये इसके उपर जाएं दोस्तो इसके उपर जाने के बाद आपको देखो कि वहाँ पर लिखा हुआ होगा no your result तो वहाँ कलिक करें no your result पर जागे दोस्तों यह आपका form भरना जाएगा डेटेल्स तो यहाँ आप अपना जो आपकी ID है जो आपके पास message आया होगा form भरते time registration ID का वो ID भरे यहाँ पर दोस्तों जो भी आपकी ID है यूएएग किस 20-30-40 कुछ भी है आपकी तो दोस्तों वो ID complete करें यहाँ पर उसके बाद ID भरने के बाद दोस्तों candidate का नाम भरना होता है candidate का नाम भरने के बाद जो है admission select लेक्ट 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 दोस्तों कि आपका किस college में किस course में लेना है UG मिलेना है या PG मिलेना है उसके बाद दोस्तों merit list पहले selected है merit list जो select है उसमें उसको edit करें उसमें UG बरें और UG बरने के बाद जहां पे go का option है go के option पे click करें go के option पे click करने के बाद दोस्तों आपके सामने निच्छे ये खुल के आएगा वहाँ मिला हुआगा दोस्तो स्क्रोल हो जाएगा नीच्चे नेम आपके ID, father name आजाएगा नीच्चे आपको मिलेगा कि कौन सा college आपको मिला है और वो college आपके कौन सी preference थी दोस्तो इसमें मिला है लानलात हिंदू college, bachelor of art इंगलिस हिंदी पॉलिटिकल साइंस हिस्ट्री प्रेफरेट सेकिंड दोस्तों बी ए की लिस्ट ग्यारा तारीक को नहीं आई थी वो कल आई है तो इसी तरह से दोस्तों आप अपना कोलेज चेक करें